आदरानी प्रधान मंत्री जी को मेरा प्रणाम, मैं भासकर केश्री वरार्थी सहर दच्छिडी विधान सभा के पंडित देंद्याल उपाद ध्याय मंडल का कारे करता हूँ सरव प्रथम मैं आपको धन्तेरज दिपावली गवर्धन पूजाय में भाया दिवच्की हार्दिक बधाई विशुप कामरा है सभी कासिवासियों की ओर से आदराणी प्रधान मंत्री जी हाल ही में 2 अक्टूबर 2019 को हम लोगों ने 150 भी गांधी जी की जैनती पूरी की जिसमें विभिन प्रकार के आयोजन किये गए इस तरह कारेकरम बहुत आवस्चक है जनसंपर करने का आवसर मिला लोगों से और इससे बहुत खुशी प्राप्थ हुई और मैं आपसे एक मालक दर्शन के रूपे पूछना चाहता हूँ कि और क्या किया जाए जिससे कि हमारे चेतर में गांधी जी के विचारों को और आगे बढ़ाया जाए क्रिपे हमारा मालक दर्शन करें धन्यवाद अधनिवाद आपका आपने बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल पूछा है देखिये आप सबकी खुशी है मेरी खुशी है मुझे खुशी होगी हरते हो हार में मैं काशी आ सकूं आप लोगों के बीच रह सकूं लेकिन आप लोगों ने मुझे इतना बड़ा काम दे दिया है कि मेरे लिए वो भी एक बड़ी जिम्मेवारी है उसको भी पुरा करना होता है लेकिन इस बीच भी अभी आपका इतना प्यार है काशी का इतना प्यार है मेरा जर्मन जुरू कर जाता है कि हर उत्सव के समय हर महत्वपूर्ण अवसर पर आपके बीच रहूं फिर से आपन के फ में प्रेला देते हैं Одczy में अगर बच्चे का जन्मदीन होता है तो कुह नया करने का मन करता है तो हमने गांदी 150 पूरे देश को नई उर्जा मिले पूरे देश में एक नया विस्वास पैदा हो उस दिशा में हमने ध्यान के इंद्रित करना चाहिए और जो मैं काशी की बात करता हूँ तो मुझे आद है 18 मई 2014 को जब गंगा आरती के समय हमारे बीच गांदी जी की 150 वी जैनती पर कारेंजली देने के लिए चर्चा हुई थी आप सब के साथ और काशी ने ही सहंचापूर में सौचाले को इज़्जदगर नाम दिया जो आज देश भर में मश्रूर है और मुझे ये भी फिड़बेक मिला है कि गांदी जैनती पर शुरू की गई गांदी संकल्प यात्रा इसका भी बहुत अच्छा प्रभाव हो रहा है सान सान पर पूरे देश में हमारे कारकरता पध्यात्रा कर रहे हैं पूरा देश बापू से प्रेदित है उनके सम्मान में कुछ करना चाहता है लेकिन एक कारकरता के रूपे है हम लोगों ने संकल्प करना है मैं देश्वाशियों को भी कहता हूं कि गांदी 150 और आज्ञादी के 75 2022 यह जो दो-तीन साल का समय है मातमा घांदी, स्वभाशा, स्वदेश, स्वावलंबन, स्वास्रय, इन सारी बातों की बात करते थे और मैंने 15 अगस को भी कहा था क्या हम नेड़े कर सकते हैं कि 2022 भारत के आजाजी के 75 साल तक हम लोकल चीजे खरीदेंगे अगर हमारे गाउं में बनी चीज है तो बहार से नहीं लेंगे गाउं में नहीं है तो तालू के अंदर से ब्लॉक में से कहीं से लेंगे वहाँ नहीं है तो जिले से लेंगे जिले में नहीं है तो पुरे राज्य में से कहीं से मिल जाएगी लेकिन हम पहली कोशिश करेंगे जो भी लेंगे लोकल लेंगे आने वाले 2022 आजादी के 45 साल होते तक आप देखिए कितना बड़ा हम योगदान कर सकते हैं यह बात हम कैसे पहुंचाए और मैं मानता हूं गांधी को 150 को हर सामान्य नागरी जैसे मैं कहता हूं दिवाली है दिवाली में हम नए कपड़े खरी खरीदें हर प्रकार का फैब्रिक लें हर प्रकार की चीज़ खरीदें लेकिन कम से कम एक खादी की चीज या हैंडलूम की जो हमारे बुनकर भाइबन बनाते हैं उनसे कोई चीज खरी लेए अब देखिए उनकी उनके गरीब के घर में दिया जलेगा गरीब के घर में नहीं रोशनी आएगी मन इस बार ये भी कहा है कि भारत की लक्ष्मी इस दिवाली में भारत की लक्षमी इसको क्यों न करे है हमारे इलाके में कोई बेटी होगी जिसमे अच्छा काम किया होगा कोई बेटी होगी जो दास्वी काक्शा में समघ होगी, कोई बेटी उने खेल कुछे में अच्छा काम किया होगा, कोई बेटी होगी ने बढ़िया रंञोली की होगी क्यों नहीं और भारत की बेटि मात्मा गांदी कहते थे कि एक बेटी पढ़ती है तो एक परिवार पढ़ता दो परिवार पढ़ते हैं एक बेटा पढ़ता है तो एक परिवार पढ़ता है लेकिन बेटी पढ़ती है तो दो परिवार पढ़ते हैं अब महत्मा गांदे ने बेटियों के इतना महत्मा दिया था हम भी दे सकते हैं याने बापू किने कही हुई हर आज हम लागू कर सकते ह हैं अपनी जीवन के वहबार में उसी प्रकारज मैंने कहा था कि दिवाली के दिनों में कभी हम लोगों वादत है कहीं मिठाई भीड़ा खाते हैं फिर आदी भैक देते हैं छोड़ देते हैं इस बार हम ताय करें कि ऐसी कोई चीज बरबाद नहीं होने देंगे किसे ने किसी जरूरत मत तक पहुंचाएंगे बहुत अच्छे ढंगे सम्मान के साथ उसको भी वोग्ठ लाएंगे अब देखिए जन सामान्य के सुख़दुख के साथी बन करके दिवाली बनाते हैं उसका आनंदी अलग होता है और यही तो गांदी जी ने हमको सिखाया था यही तो इ इसके आजहांदी के जंग लोग लड़े थे